Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के वृद्धावस्था पेंशन लाभार्थियों के लिए बड़ी अच्छी खुशखबरी है, क्योंकि बासठ हज़ार से ज़्यादा पेंशन लाभार्थियों की पेंशन भेज दी गई है और इस ज़िले में यह पेंशन का पैसा भेजा गया है। और अगर अभी तक आपको भी पेंशन का पैसा नहीं मिला है तो आपको कुछ कार्य करना है। क्या कार्य करना है वह भी बताएँगे। और जिन लोगों ने नई पेंशन के लिए अप्लाई किया था, फॉर्म भरा था, क्या उनकी भी पेंशन स्वीकृत हुई है, उन्हें भी पेंशन मिलेगी, तो सब कुछ जानकारी इसी वीडियो में कवर करने वाले हैं। और किस ज़िले में बासठ हज़ार से ज़्यादा पेंशन लाभार्थियों को पैसा मिला है वृद्धावस्था पेंशन का, सब कुछ जानकारी इसी वीडियो में देंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, दीपावली के मौके पर बुज़ुर्गों को सरकार ने पेंशन की जो धनराशि है उनके खाते में भेज दी है। जिले के बासठ हज़ार बुज़ुर्गों के खाते में द्वितीय त्रिमास किस्त की तीन तीन हज़ार रुपये की पेंशन दी गई है। यानी कि जो जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने की पेंशन की तीसरी किस्त थी वह दी गई है। वहीं सात हज़ार से ज़्यादा बुज़ुर्गों की पेंशन स्वीकृत हो गई है। उनकी डिटेल का वेरिफिकेशन किया जा रहा है, जल्द ही उनको भी पेंशन मिलने लगेगी। देखिए, जो इस ज़िले में सात हज़ार नई वृद्धावस्था पेंशन के लिए जो फार्म भरे गए थे उनकी पेंशन स्वीकृत हो गई है। और उनकी डिटेल की जो भी इनकी डिटेल थी, जैसे कि आपका आय प्रमाण पत्र हो गया, आपका आधार कार्ड वगैरह, इनकी वेरिफिकेशन की जा रही है और जल्द ही इनको भी पेंशन मिलने लगेगी। जिले के बासठ हज़ार दो सौ चौवन बुजुर्ग पेंशन लाभार्थियों के खाते में द्वितीय त्रिमास की किस्त भेज दी गई है। हर महीने एक एक हज़ार रुपये के हिसाब से तीन हज़ार रुपये खाते में भेजे गए हैं। दीपावली से पहले पेंशन की किस्त मिलने से बुज़ुर्गों में भी अच्छी खासी खुशखबरी है, क्योंकि वह भी अपना दिवाली का जो त्यौहार है वह भी खुशी से मना सकेंगे। पेंशन की धनराशि सभी के खाते में पहुंच चुकी है। जिन बुजुर्गों को पहले पेंशन मिल रही थी और उनको बाद में पेंशन की धनराशि नहीं मिली है, वह बैंक में जाकर अपने जो खाता है उसे एनपीसीआई से लिंक करा दे, जिससे समय से उनकी पेंशन मिलती रहे। देखिए, अगर आपको पहले पेंशन मिलती थी और किसी कारण से आपकी पेंशन बंद हो गई है तो आपको अपने बैंक में जाना है और अपने बैंक में जाकर के अपने खाते को एनपीसीआई से लिंक कराना है, ताकि समय पर आपको पेंशन की जो धनराशि है वह मिलती रहे। एक हज़ार रुपये महीना के हिसाब से तीन हज़ार रुपये की पेंशन की त्रिमासिक की किस्त भेजी गई है।
जो बासठ हज़ार बुज़ुर्गों को मिली है। सात हज़ार से ज़्यादा और बुज़ुर्गों की pension स्वीकृत की गई है। वृद्धावस्था pension के लिए आवेदन करने वाले सात हज़ार आठ सौ चौंसठ और बुज़ुर्गों की pension स्वीकृत की गई है। उनका डाटा शासन को भेज दिया गया है। वहीं अब इनके बैंक खाते, आधार सीडिंग और एनपीसीआई से लिंक आदि को लेकर वेरिफिकेशन कराया जा रहा है। इससे चार हज़ार छः सौ अठासी का रीवेरिफिकेशन हो चुका है, बाकी का रीवेरिफिकेशन किया जा रहा है। अगली बार जब भी pension की किस्त आएगी तो उनको भी pension मिलने लगेगी। और साथियों, यह pension का पैसा आपके लखीमपुर खीरी ज़िले में भेजा गया है, क्योंकि pension का जो पैसा है वह आना स्टार्ट हो चुका है और जिन लोगों को भी pension का पैसा नहीं मिला है जल्द ही उनके खाते में भी pension का पैसा आ जाएगा। तो यही थी जानकारी कि किस ज़िले में pension का पैसा भेजा गया है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी।